हेलो एर्यवन कोटलेंट प्रोग्रामिंग में आपका फिर से एक बार सौगत है तो आज की इस वीडियो में हम देखने वाले जो भी हमारे एरे में डुप्लिकेट वैल्यूस होगी टुप्लिकेट एलिमेंट होगा उसको कैसे हम रिमूव कर सकते हैं तो चलिए शुरू करते सबसे पहले आप मैंने एक सिंबल एरे लिया है जिसको हमने एस इसे लिया है तो इसके बाद सबसे पहले हम क्या करते हैं यह यह लोग निकाल लेते हैं तो इस तरह से हमारा एरे का जो लेंट है वह निकल जाए है तो यह आप एक हम लोग टेंप्रेरी इंटीजर एरे लेते हैं इसका रहे गार जो कि रहेगा तो यह नियू एरे अरे एक पर स्टू अ इंट एरे और जो भी हम बाइडिफॉल्ट साइज देंगे एरे का फाल यह आप हमने एक निव इंटीजर एरे क्रियेट किया है और ए तो हम लोग यहाप पर फॉर्लूप से चेक करेंगे एक फॉर्लूप लेते फॉर्लूप जो कि रहेगा आए इंट जीरो टू हमारा जो भी एरे का लेंट होगा तो लेंट माइनस वन तो यह रहेगा जीरो से चलेगा हमारा लेंट माइनस वन तब यहाप पर हमने फॉर्लुप लिए तो हमारा लेंट जो है वो नंबर्स में आते सी नहीं के दिसमें है तो यह अगर इंटेक्स पखड़े तो अब लुब के अंदर लुब क्या लिगने वाले यहाँ पर चेक करेंगे इस कंदिशन में इस हमारा अरेयो और अलेमेंट अरेयो अरेयो पॉफ आई इस नॉट इक्वल स्टू अगर हमारा करेंट एरे पोजिशन और आगे का जो एरे पोजिशन है वो अगर सेम नहीं है तो ही हम हमारे न्यू एरे जो है हमारा उसमें वो वैल्यू स्टोर करेंगे तो यहां पर न्यू एरे हमने जे जे लॉस प्लस है तो एक हमारा जे नाम का वेरियेबल लेते हैं इंटीजर जे लामदा वैर जे इक्वस टू जीरो तो इनिच्यली जे के हमारा जीरो और उसमें हम लोग एरे कि अधाय को स्टोर करकर रगें यहां तक क्लियर है उसके बार यहां पर इस चलते रहेगा जैसे हमारा यह प्लस वन का हमारा टू इस नॉट इक्वस टू तो यह ग्वस टू तो यह कंडिशन फाल्स हो जाएंगी तो यह स्किप कर देगा सेकंड पर आएगा 2 is not equal to 4 यह true हो जाएगा तो नियू आरे पर जो भी हमारा पॉजिशन जाए जे 0 जिरू पॉजिशन पर आए टू स्टोर हो जाएगा तो ऐसे करते करते यह लूप चलते रहेगा जो भी हमारा डुप्लिकेशन इलिमेंट है वो स्किप करके इस कंडिशन फॉल्स हो जाएगा और जो भी हमारा टू कंडिशन है उसमें हम लोग नियू आरे में वैल्यू को स्टोर कर रहे है यहाँ पर प्रॉब्लिम क्या है यहाँ प्रॉब्लिम है आरे ओफ जब यह लास्ट पॉजिशन पर आए यहाँ यहाँ पर आया आए अमारा 6 पॉजिशन पर और आय प्लस वन तो यह सेवन पॉजिशन हो गया तो यह इस कंडिशन जो है वो एक्जीक्यूट नहीं होगा और यहाँ पर एर्रत देगा है इसके लिए हमें क्या करना है यहां पर यह जो सेवन प्राइक यूज़ करना है कैज यह जो इस कंडिशन है इसको हम डालें गे ट्राइब लॉक है यहाँ को लेंगे चैच यहाँ पर एकक्सेप्चन इस खुक्ट है रहे हो यह आपर जो भी हमारा यह स्ट्रेट्मेंट है यहां पर प्रेंट करके यहां पर एक लैंग मायनस मतलब लास्ट पोजिशन जो है उसको यह आपर स्टोर करके रखेंगे अगर यहां पिर हमारा इसा कुछ exception आया तो अर्य वार्ट बोन exception आया तो हम यहाँ पर अरे length का store कर देंगे length minus one last position पर तो यह होगा हमारा For loop executing हो गया फिर हम लोग क्या करेंगे तो हमारा new array उसको हम लोग print करके देखते कि क्या value आई है तो new array के लिए हम लोग लोग चलाएंगे प्रिंट के इन निव एरिया तो यहां पर पर प्रिंट स्टेटमेंट लगा देते हैं हाँ प्रिंट इस तरह से हमने कोड किया तो नंद करके देखते हैं क्या और कुड़ा रहा है तो यहां पर हमारा अब देख सकते हो 24567 कमरा यह ता 22 45567 यहां पर हमारा भी एरे डुप्लिकेशन डुप्लिकेड़ एलिमेट्ट जो है वो हमने रिमुव करती है वह वह उस तरफ प्रिंट हो रहा है आप करता हूं तो यहां पर देख सकते हैं यहां पर ट्राय और कैस्ट ब्लॉक लगा है अगर मैं ट्राय कैस्ट ब्लॉक रिमूफ करता हूं तो क्या आता है वो भी देख लेते हैं एक बार यहां पर देख सकते हैं इंडेक्स आउट आप बार्ण एक्सेप्शन यहां पर आ रहा है क्योंकि यहां पर जो हमने एरे आउस आई प्लस वन लिया है तो यह लास्ट पोजिशन के उपर का इलिमेंट ले रहा है जो कि हमारा एरे में नहीं है ट्राइब और वट्रियर है तो इस तरह हमने प्लिक्ट यहां अमणे रिमूट करते हैं तो ऐसे कुछ विडियो आई पर आते रहेंगे अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फेल विडियो को लाइक करो थैंक्यू थैंक्यू पर वचिंग झाल झाल